हमेंसे ज्यादाता लोग डोलर कमाना चाहते होगे क्योंकि डोलर रुपीज से बड़ा है जो कि सही भी है लेकिन क्या आप यह सच जानते हैं कि एक समय ऐसा भी था जब एक रुपिय के बराबर एक डोलर था यानि कि एक डोलर के लिए हमें एक रुपीज ही देना पड़ता हाँ आपने बिल्कुल सही सुना एक रुपीज इस इक डोलर बात है 1947 की जब भारत आजाद हुआ था तब एक डोलर के बराबर एक रुपीज था लेकिन बाद में भारत का रुपिया कमजोर पड़ता गया और युएस का डोलर मजबूत होता गया और हालात यहां तक पहु हेना मज़ेदार बात एक युएस डोलर के बराबर एक भारतिय रुपी वीडियो कैसा लगा नीचे चैट सेक्शन में जरूर बताना और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए हमें इंस्टाग्राम पे फोलो कर ले और यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर ले